उसके जाके अब हम इन्वेस्ट करेंगे और मैं कर रहा हूँ सीधे के सीधे एक करोड रुपाए करोड रुपाए invest into bonds bonds क्या होते हैं क्या रस होते हैं bonds में क्या हमें उसके इन्वेस्ट करना चाहिए live invest करके आप लोगों को दिखाऊंगा bonds में क्या या फिर safe हैं, क्यूं लाती हैं listed companies, इतने सारे bonds, क्या हमें अपने portfolio में थोड़ा सा allocation bonds में रखना चाहिए, क्यूं corporate companies लेके आ रही हैं, कैसे select किया जा सकता है bond with a quick checklist, और कैसे भला एक retail निवेशक आपके और मेरे जैसे invest कर सकता है bonds में, अगर यह सारे चीज़े आपके दिमाग में चल रही हैं, तो इस वीडियो को अंत तक देखेगा, because इन सारे चीज़ों का answer में देने वाला हो, तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो, USA जैसे developed economic की जब मैं बात करता हूँ, जहां पर bond market एक huge market है, major market है, वहाँ पर वो इतना major role play करता है कि भारत से, इंडिया से 20 times बड़ा है वहाँ का market, so अब एक सी बात है कि इंडिया में अभी पे penetration का बहुत बड़ा scope है for this entire bond market, पर अभी तक क्यों नहीं वहाँ, उसके दो major reason है, पहला lack of awareness, मैं कुछ myths clear करूँगा आज के वीडियो पर, तो आपको समझ में आगा, लोगों के पास कितना ignorance है, इस bond के subject को ले के, और दूसरा accessibility, इसको पहले restrict किया गया था, H&I, बड़े state type के लोगों के लिए, जिसके कारण काफी सारे लोगों को लगता था, कि हमको तो मिलेगा है नहीं, only those people who could invest lakhs and crores, they had the feasibility of investing into bond market, और इसी चकर में, काफी सारे लोगों restrict हो गये थे, यहाँ पर invest करने से, लेकिन कुछ companies है, जिनने अब इसके ticket size affordable कर दी, even for retail players like you and me, जिसको हम वीडियो के आगे वाले part में समझेंगे, जब हम live invest करेंगे वहाँ पर, तो अब एक-एक करके, हम यह पूरे जो bond market का है न, इसके concept को थोड़ा तोड़ तोड़ के समझने की कोहिश करेंगे, as usual simplicity के साथ, जो की अपना style है, तो पहले आपको समझते bond क्या होता है, यह एक तरीका होता है, जिससे की raise किया जाता है funds by central government, state government या फिर corporate houses, वो money raise करने की कोहिश करते हैं, जिसपे की वो आपको देते हैं, एक fixed rate of return, कि भाई आप हमको पैसा दो, हम आपको इतना fixed rate of return देंगे, अब मैं आपको एक myth clear कर दू, जो की कुछ time पहले हमारे bond वाले वीडियो में, किसी महाशय ने हमसे पूछा था, कि आरे भाई, कोई company bond क्यों raise करेगी, bond इसलिए लेके आती, because company के हवाले निकल गए है, because companies अगर raise कर सकती थी, वो तो direct banks से कर सकती थी, banks नहीं दे रही, इसलिए वो bonds ले रहे, इस तरह के सवाल उनके दिमाग में आये थे, कि companies like Tata Motors, EJDFC Bank, Reliance, Axis Bank, etc, regularly ये अपने bonds issue करते हैं, तो क्या इसका मितब ये है कि ये सारी सडी companies है, इनके पास पैसे नहीं, इनके हवाले निकल गए, obviously, because इनके ticket size थोड़े बड़े होते हैं, तो mostly इन पर subscribe करने वाले H&I, mutual funds, fund houses, ये सारे ले पाते हैं, लेकिन इसका मितब ये थोड़ी है कि इनके हवाले निकल गए, तो फिर आपके दिमाग में अब दिमाग के चक्षू खुद रहे होगा, So, I hope आपका पहला मित तो यहाँ पर clear हो गया होगा, कि it's not कि छोटी मूटी company से bonds raise करती है, अच्छे अच्छे बड़ी बड़ी companies raise करती हैं, So, by the way, मैंने यह मित तो clear करा, अब यह और भी मित क्लियर करूँगा, और अगर आप चाहते हो कि आपका और हमारा bond भी एकदम strong होता जाए, तो make sure इस वीडियो को जित्ता हो सके, like करते जाओ, थोड़े सी romantic line हो गई, पर चलता है, भावना है, समझ लीजे, आप लोग विसा चलता है, So, अब इसके बाद हम पहुंचते हैं अपने next point पे, कि भाई, bonds तो ठीक है, लेकिन यह companies आखिरकार bonds raise issue क्यों करती हैं, यह सवाल आपके दिमाग में भी आए होगा, तो let's see, एक company के पास पैसे raise करने के क्या तरीके होते हैं, company के पास दो-तीन तरीके होते हैं, फर्स तरीका होता है कि यार सीधे bank से loan ले ले, अब loan लेने के चक्कर में क्या होता है, कि companies को एक rate of return, rate of interest देना पड़ता है, loan की जगह पे, जो usually थोड़ा higher side पे होता है, जो एक liability बन चाता है, companies के लिए, दूसरा होता है, equity based दो, equity public को बेस दो, तो उससे equity dilute हो चाएगी, ownership dil कोई भी promising businessman ये जादा नहीं चाहता है, और तीसरा फिर option इसलिए आ जाता होगे, बसकि एक decent rate of return पे, जो कि loan से कम होगा, हम public को ये पैसा दे देते हैं, या फिर H&I को देते है, mutual funds को देते है, by issuing bonds, तो आपको समझ में आ रहा है, फाइदे का सौधा है, it's more like कि ना बास मैंने थोड़ा गलग बुला है, feeling समझ जाओ, उसी तरीके से, the companies actually think कि हाँ, एक nominal rate of return, जो कि सामने वाली party को भी existing rate of return ये fixed deposit से जादा लगेगा, तो हम महां से पैसा raise कर सकते हैं, तो अब next question, ये है कि अगर हमें bonds में invest करते हैं, तो इसमें payments कैसे होते हैं, तो ये आपको यहा अलग-अलग method होता है, जैसे कुछ companies बोलती है कि हम annually देंगे, कुछ बोलते हैं कि एकदम जब खतम हो जागा, तो cumulative way में देंगे, कुछ companies बोलती है हम monthly देंगे, quarterly सबका एक payout schedule अलग होता है, जब आप bonds पे apply करते हैं, तो आपको ये चीज़ दिखती है, जहां पर एक investor decide करत है, but wait, मैंने अभी अभी एक word लियूज किया, yield, मैंने अभी कुछ technical terms use किये, तो ये yield क्या होता है, ये जो coupon का yield होता, उसको price से divide करने पे मिलता है, लेकिन इतना complex हम नहीं समझते हैं, क्यों ना, अब हम screen पे चलते हैं, देखते हैं कि हम खुद कैसे इस पे invest कर सकते हैं, और धीरे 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 करके with live investment हम सारे concepts को crack करें, ताकि यो एक step by step tutorial बन जाया आप लोगों के लिए, और इसके लिए हम use करेंगे golden pie का website, तो चलिए screen पे चलते हैं, अब आपके दिमाग में ये सवाल होगा कि भाई, फिर ये, हम से पैसा ने ले रहे, तो पैसा कहा जा रहा है, कुछ तो क्या जा तो आपको बता दू, आप से कुछ पैसा ने लिया जाता है, ये direct जो companies होती है, उन से ले लेती है, तो आपको सबसे पहले तो जैसे आप normal login कर लोगे, आपका normal detail डाल के नाम ये वो, उसके बाद आप अपना आधार काड ये कुछ भी आप ID proof के basis पे कल लीजे तो आप अपना आधार काड कर लेंगे, उसके बाद मतब ये जैसे एक basic जो होता है, जिस तरह के आपन बैंकिंग डेटेल्स के लिए, वो सारी चीज है, उसके बाद अपनी एक प्यारी सी आप फोटो डाल दोगे, फोटो अप्लोड होने के बाद, ये बनलब बिल्कुल step by step आराम से easy interface है, जो आपको पूरी तरीके से guide करतेगा, उसके बाद ये आपको पूछेगा आपका जो भी bank account आपको link करना है, उसके bank account, bank account के detail with the IFC code मांगेंगे, और उसके बाद आप से ये पूछेंगे कि आप अप इसी है, because आपके जो bonds आने वाले हो इधर ही आने वाले है, और उसके बाद जैसे कि आपको within a day, आपको इनकी support team जो working day रहेगा, वो आपको connect करीगे और आपको help out कर दीगे इस चीज़ पे, तो ये तो हो जाएगा KYC, अब उसके बाद आप इनके website पे जैसी आओगे, तो आप देख सकते हो, यहाँ पर काफी सारे bonds यहाँ पर लिस्टेड है, इंडियाबल हाउसिंग के, IFL, Homes के हैं, Home Finance के हैं, तो आप हो दिख रहा होगा कि यहाँ पर काफी सारे bonds लिस्टेड हो, लेट साइड में आप देखे कि यहाँ पर bonds, monthly income, high safe bonds, tax free bonds, state government bonds, guarantee bonds, काफी सारे bonds से, अब एक चते हो कि मैं एक वीडियो बनो हो, जिसमाई types of bonds पे आराम से मैं आपको explain कर दूँ, तो comments में लिखेगा बच्पन का प्यार, जितने बच्पन के प्यार होँगे, उत्ता जल्दी वीडियो आएगा, अब एक एक करके इसके फटा फटा बन टर्म स्क्रीन पे दे अब जैसे कि हमें तर गए इंडियाबल हाउसिंग फिनाइंस तो आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर आपको बताया हुआ इंवस्पेंट अमाउंट क्या है इंड किया है कितने मन्स के लिए आपको रखना पढ़ेगा चाओ कितने मंट्स और पेय आओट का जो चीज रहता है वह बैसे यह रहता है कि अगर मानलों में थकीछ आगर आप quarterly लोगे तो हर quarter होगा yearly लोगे तो इल्ली होगा और cumulative लोगे तो एक साथ जब बांड काता हो जब तब मैं परस्नली मन्थली या फिर कोड़रली लेता हो इससे मुझे एक आईडिया रहता है जो बांड मुझे पेग कर रहा है वैसे तो ठीक है सेफ है इतना जादा नहीं है, but मेरा risk mitigate हो जाता है कि चलो मेरा पैसा आते जा रहा है, मेरे को rate of return आते जा रहा है, तो थोड़ा से psychologically mind में शान्ती रहती है, nothing else, यहाँ पर आप देख सकते होगे, debt quality भी आपको कुछ चीज़े दिखेंगे, for example, security, जो यहाँ पर लिखा है, bond is secured, seniority, मतलब, यहाँ पर senior हो आप, senior को हमेशा पहला preference मिलता है, तो आपको मिलेगा, and listed का बता है, plus कुछ की highlights बता हुए है, जहाँ पर के बता है कि let's take an example, आपने 10 lakh rupees invest किये, तो monthly interest आपका 7,408 का हैगा, now right side में आप देखे, cash flow भी आपको बताएगा, कि अगर आप 10,000 rupees invest करते हो, तो किस प्रकार से आ यहाँ पर आप fixed deposits के साथ आपका, जो return होता, उसको compare कर पाओगे, तो मैं तो इसको, तो normal fixed deposit से देखने से better है, कि हम अगर इसको देखते हैं कि tax adjusted क्या return निकलता है, तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, tax adjusted return की अगर मैं बात करता हूँ, तो post tax, अगर 10 lakh invest करेंगे, तो 1 lakh 29, 9,310 रुपी जादा कमा सकते हैं, as compared to fixed deposit, which indeed is great, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, TDS कटने के बाद तो भी, this is giving you a better return, तो यह इस हिसाब से होगा, तो चलिए, अब हम करेंगे live investing into the bonds, तो अब इस्ती बात है कि मैं retail वाले पर तो नहीं करूँगा, यह मेरा mood है, मैं थोड़ यह एचना ही लिखा हुआ है, उस पर जाके अब हम invest करेंगे, और मैं कर रहा हूँ सीधे के सीधे, एक करोड रूपाए, करोड रूपाए, invest into bonds, तो चलिए, अब इसके साथ आगे process बढ़ाते हैं, by the way, mamma mia, I'm just joking, I'm a joking, सिखाने के लिए इता थोड़ी invest करने वालो, चलो retail पर आजाते हैं, हाँ, तो अब retail पर आके, अब हम invest करते हैं, जैसे हमने बात करेंगे, अब at least minimum 10,000 करेंगे, तो हम इदर 10 units लेना पड़ेगा, हमने 10 units ले लिया, यहाँ पर select कर लिया, मन्थली मेरे को payout चीए, 9.26, total investment यहाँ पर clear हो गया, दिख गया, details यहाँ पर आपकी भरे होंगे, अच्छा mail verify कर लिजेगा, आप तो आपको वहाँ पर टका टक टना टन एक OTP आ जाएगा, जैसी वो OTP आ जाएगा, आप continue करेंगे, OTP डालने के बाद, OTP क्रिप्या किसी के साथ share ना किया कीजिए, ऐसा government भी गूलती है, कोई भी OTP मत कीजिए, फिर उसके बा आप जाओगे सीधे, आपका UPI ID डालोगे, और फिर आप क्लिक कर दोगे apply for the IPO, सारा detail डालने के बाद, आप जैसे ही apply for IPO कर दोगे, तो आपको link आ जाएगा आपके पास, उससे आप बे करोगे, और आप अराम से invest कर पाओगे into the bonds, तो ये तो हमने देख लिया कि आप कैसे invest क कर सकते हो, आसानी से bonds में, और bonds के कुछ concepts समझ लिये, और आपने देखा कि किस प्रकार से golden pie भी आपको help कर सकता है, जिसका link में description box में देदूगा, do go and check it out, और हाँ, एक fact भी यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि worldwide, including India, H&Is, bonds में at least 15 to 25% पैसा पार्क करते हैं, और वो इसलि जरूर करता है, तो आपको और हमको भी यह चीज़ फॉलो करने चाहिए, पर एक question उठता है, कि क्या bonds एकदम safe है, well, to break the ice, नहीं, एकदम safe नहीं है, मैंने कभी ऐसा नहीं कहाई कि एकदम safe है, इसमें थोड़ा बहुत रस्त तो obviously होता है, इसको एक तरीक से देखिए, अगर ranking-wise आप decide करोगे, तो derivatives rank 5 पे आजाएगा, equity rank 4 पे आजाएगा, direct equity, mutual funds rank 3 पे आजाएगा, bonds rank 2 पे आजाएगा, और fixed deposits rank 1 पे आजाएगा, obviously, because आप जितना कम risk लेते हैं, उतना आपका return कम हो जाता है, इसलिए fixed deposits और bonds में, compared to mutual fund derivative and इन सारी चीज़ों से, returns थोड़ा कम होता है, now इसलिए इधर asset classes से थोड़ा कम होता, तो risk है, but if you are actually taking into consideration, जो मैंने 2-3 चीज़े आपको बताई, पहली चीज है कि कौन सा brand लेके आ रही है, brand का थोड़ा बहुत नाम होना चाहिए, दूसरा कितना size है, तीसरा कितने साल पुरानी वो company है, ये मैं personally देखता हूँ, चौथी credit rating agencies उसको क्या rating दे रही है, ये अगर कुछ सारी चीज़े आप देखते हो, अगर उसके थोड़े सा आप prospectus पढ़ते हो, तो आपको काफी सारी चीज़े आसान हो जाती है, और risk की बात करो तो भईया, fixed deposit तो और risk है, inflation 6% से बढ़ रहा है, आपके fixed deposit तो inflation को भी बीट नहीं कर पार है, post TDS तो आप actually में देखा जाता, तो आप negative में जाते हो, अगर आप real value के basis पे देखो, और जैसे देखें आप stock market में पी risk होते हैं, for example stock market में जाए है, HDFC bank और Reliance जैसी अची companies है, वहीं DHFL जैसी company और Video Con जैसी companies भी रह चुकी है, like wise bond market में भी कभी गभी उपर नीचे एक पुरानी company है, rating agencies क्या दे रही है, और मेरे हिसाब से एक और add कर लीजे, comfortable payout, जैसे कि आपने मेरे को देखा, मैंने monthly payout वाला लिया, इससे ने मुझे थोड़ा सा एक mind make certainty रह ठी कि यार चलो time to time में payout कर दी, मतब सब सब सही है, अचानक से अगर payout रुख जाएगा, तो तरह के वीडियो और आपके लिए बनाते हो, तो make sure आप like कीज़े, till then keep learning, keep doing, keep investing and keep trading.